हेलो फ्रेंड्स, तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं कि आप सब बहुत ही अच्छे होंगे एंड ट्रेडिंग प्रैक्टिस आप सबका बहुत ही ज़बरदस्त चल रहा होगा। दोस्तों, जैसे कि आप सभी को पता है, आज मेरा सीरीज डे उनचालीसवां दिन है एंड कल मेरा ये सीरीज़ का जो है the end है, मतलब जो है कल मेरा ये सीरीज़ कंप्लीट हो जाएगा एंड परसों जो मेरा होगा वो लाइव ट्रेडिंग के साथ, मतलब 5000 टू 5 लाख का जो है सीरीज़ वो चलने वाला है। अगर आप सब अभी तक टेलीग्राम पे नहीं ज्वाइन किए हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ पे आप जाके ज्वाइन हो जाइए, ठीक है। एंड आप देख सकते हैं मेरा जो ट्रेडिंग हिस्ट्री है आपके सामने है और मैंने ये ट्वेंटी थाउजेंड से यहाँ पे तकरीबन जो मेरा टारगेट है ट्वेंटी वन लैक्स के जैसा है और मैंने उस टारगेट को अचीव भी किया है। अगर अभी तक आपने पिछले वीडियो को नहीं देखे हैं तो आप वीडियो को देखते रहिए, पर डे का वीडियो आपको यूट्यूब पे मिल जाएगा, ठीक है। एंड अगर आपके मन में कोई भी क्वेश्चंस है तो आप वो नीचे कमेंट कर सकते हैं, मैं उस टॉपिक पे वीडियो या फिर मैं आपको कमेंट बॉक्स में ही समझा दूंगा। अगर आपके मन में कोई भी तरह का सवाल चल रहा है तो आप मुझे मैसेज कर सकते हैं। एंड अगर आपको कुछ मेरे वीडियो में जो है कमी दिख रहा है या फिर मैंने एनालाइज में कमी दिख रहा है तो आप उसके रिलेटेड भी, भी मैसेज कर सकते हैं ताकि मुझे पता चल जाए, ठीक है। तो आप ये सब जरूर करिए। एंड अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए एंड वीडियो को लाइक ज़रूर करिए। लाइक थोड़ा कम आ रहा है तो वीडियो को लाइक करिए एंड कुछ कमी है तो आप बता सकते हैं ताकि हम उस चीज़ को जो है इम्प्रूव करें। तो चलिए आज का जो वीडियो है उनचालीसवां दिन है और मैंने जो है अड़तालीसवां दिन में बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से प्रॉफिट किया था एंड हिस्ट्री आपके सामने है और मैंने जो है लगभग अलेवन लैक्स के जैसा मैंने क्रिएट किया था। तो चलिए आज के वीडियो को शुरू करते हैं एंड सबसे पहले जो हम स्टार्ट करेंगे मार्केट को एनालाइज करके, ठीक है। तो सबसे पहले देखिए यहाँ पे अठहत्तर परसेंट है तो मैं इसमें ट्रेड कभी नहीं लूँगा। यहाँ पे देखिए सेवेंटी सिक्स परसेंट है, इसमें भी मैं कभी ट्रेड पंच नहीं करूँगा। ये देखिए सेवेंटी सिक्स, मतलब जितना भी एटी परसेंट से नीचे होगा हम उसमें ट्रेड पंच नहीं करेंगे, ठीक है। एंड कुछ मार्केट को भी हम ऐड कर लेते हैं ताकि जो है एनालाइज करने में जो है अच्छा रहे एंड थोड़ा इजी रहे, ठीक है। अगर आप देखें मार्केट को तो यहाँ पे एक रेजिस्टेंस लेवल है, आप इस लेवल को रेजिस्टेंस मान सकते हैं। और अगर ये कैंडल ऊपर क्लोज देता है तो फिर हम डाउनवर्ड एक्शन के लिए जाते, बट यहाँ पे जो, जो है नहीं गया है एंड अभी तक उस लेवल को टच भी नहीं किया है तो हम यहाँ पे रिस्क नहीं लेंगे, ठीक है। और आज मैं यहाँ पे जो है थर्टी मतलब थ्री परसेंट से ट्रेड पंच करूंगा, नहीं तो अगर मैं फोर परसेंट से करूंगा तो यहाँ पे देखिए जो इन्वेस्टमेंट हो जाएगा सेवेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज़ हो जाएगा, तो ये लेगा नहीं, ठीक है। अगर मैं ट्रेड पंच भी करूंगा तो ये ट्रेड पंच नहीं होगा, because यहाँ पे देख सकते हैं मैक्सिमम अमाउंट जो है सेवेंटी थाउजेंड ही आप डाल सकते हैं। तो मैं इसको जो है परसेंटेज वाइज जो है कम कर देता हूँ। मैं थ्री परसेंट पे आज मैं ट्रेड पंच करूँगा एंड आज का जो मेरा टारगेट होगा यहाँ पे कितना है, आज का टारगेट अपना आप इस टारगेट को मान सकते हैं नाइनटीन लाख्स, ठीक है। नाइनटीन लाख्स के जैसा मेरा टारगेट है। तो चलिए हम उस टारगेट को अचीव करते हैं एंड आज का जो प्रॉफिट होगा यहाँ पे one ninety four thousand rupees होगा, ठीक है। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। चलिए एंड वेट करते हैं, ठीक है। यहाँ पे देखिए मार्केट यहाँ पे रेजिस्टेंस लेवल है, हम यहाँ पे थोड़ा सा वेट करने के बाद अगेन अगर इधर मार्केट आता है यहाँ पे जहाँ पे मैं कर्सर दिखा रहा हूँ, तो हम यहाँ पे डाउनवर्ड डायरेक्शन के लिए एक ट्रेड पंच कर देंगे। फिलहाल वेट करते हैं, देखते हैं मार्केट यहाँ पे आएगा और मेरे पास थर्टी सेकेंड से ऊपर रहेगा तभी हम ट्रेड पंच करेंगे, नहीं तो हम यहाँ पे नहीं करेंगे। बिकॉज यहाँ पे जो है थोड़ा सा गैप छोड़ दिया है, तो जब तक इस गैप को फिल नहीं करेगा तब तक हम यहाँ पे जो है ट्रेड पंच नहीं करेंगे, ठीक है। देखिए थर्टी सेकेंड ओके, तो मैंने यहाँ पे ट्रेड पंच तो किया बट यहाँ पे थोड़ा सा एंट्री रॉन्ग लगा एंड जो ट्रेड है मेरा वो यहाँ पे डेढ़ मिनट में चला गया। वैसे ये कैंडल को यहाँ पे रेड ही बनना चाहिए और अगर यहाँ पे रेड नहीं बनता है तो इस गैप को फिल करना चाहिए। ये दो लॉजिक है, ठीक है। अब देखते हैं क्या होता है। एंड वैसे भी ये कैंडल पे मेरा ट्रेड मतलब विन नहीं होगा, मतलब जो टाइमिंग है इसका डेढ़ मिनट का हो चुका है, तो हम यहाँ पे अब देखिए क्या होगा। यहाँ पे देखिए फिर से थोड़ा सा मार्केट गैप छोड़ा है, तो अब ये कैंडल वैसे भी डाउन बनेगा एंड ये ट्रेड अपना प्रॉफिट हो जाएगा, टेंशन नहीं है, ठीक है। ये ट्रेड अपना जो है प्रॉफिट निकल जाएगा। वेट करते हैं फिलहाल। मैं यहाँ पे जो है थ्री परसेंट का इन्वेस्टमेंट किया है एंड देखते हैं क्या होता है। तेईस सेकेंड है, देखिए क्या करता है मार्केट। ये मेरा आज का पहला ट्रेड है, अगर ये ट्रेड लॉस होता है तो फिर थोड़ा सोच विचार के ट्रेड करना पड़ेगा, क्योंकि पहला ट्रेड ही अगर लॉस जा रहा है तो फिर गड़बड़ हो सकता है आगे। आठ सेकेंड है, देखिए मार्केट उस लेवल से जो है नीचे गया नहीं, ठीक है। और चलिए नहीं लेंगे ट्रेड, थोड़ा सा एनालाइज करते हैं। पहला ट्रेड अभी लॉस हुआ मेरा। देखिए यहाँ पे एक पैटर्न बन रहा है, अगर आप देखें तो पहला जो क्या लॉजिक है, पहला लॉजिक यहाँ पे मार्केट का ये एक लेवल है। यहाँ पे देखिए अगर आप देखें तो ये एक लेवल है यहाँ पे, तो मार्केट का ये पहला लेवल हो गया, ठीक है। एंड दूसरा चीज यहाँ पे पैटर्न तैयार हो रहा है, अगर आप देखें तो यहाँ पे पैटर्न बना है, तो हम यहाँ पे दो ट्रेड पंच करेंगे अगर इस लेवल के कहीं ऊपर क्लोज देता है तो, ठीक है। फिलहाल देखते हैं क्या करता है। मेरा फिलहाल जो है फिफ्टी सिक्स थाउजेंड रुपीज़ लॉस हुआ है, तो मैं यहाँ पे मल्टीपल मतलब दो ट्रेड पंच करूंगा। पैटर्न ही है यहाँ पे, पैटर्न के बेस पे मैं सोच रहा हूँ ट्रेड पंच करने के लिए। चलिए मैं दो ट्रेड जो है पंच कर दिया, एंट्री अपना यहाँ पे लगना चाहिए शायद, अगर इधर एंट्री लगा तो फिर सही है। चलिए बहुत अच्छा है, ये ट्रेड अपना प्रॉफिट निकल जा सकता है क्योंकि यहाँ पे एक लेवल भी है। अगर आप देखें तो ये लेवल है तो मार्केट थोड़ा बहुत तो रिजेक्शन देगा ही। वैसे अगर देखा जाए तो सेलर थोड़ा प्रेशर में आया है क्योंकि मार्केट ऊपर जा रहा था, बट ये दोनों कैंडल जो है यहाँ पे थक गया एंड मार्केट को आप देखें तो यहाँ से बिग कैंडल जा रहा है। वैसे ये पैटर्न है तो पैटर्न के बेस पे इस कैंडल को ग्रीन बनना चाहिए। अब देखते हैं कि ग्रीन बनता है कि नहीं बनता। अगर नहीं बनेगा तो फिर ये एक लेवल है तो यहाँ लेवल से मार्केट रिवर्स जाएगा, ठीक है। तो हम देखते हैं क्या होता है। ये मेरा दूसरा ट्रेड यहाँ पे है जो कि फिलहाल तो लॉसेस में चल रहा है एंड आजकल लगता है कि लॉस ही जाएगा क्या। पैटर्न यहाँ पे काम वैसे किया नहीं, बट यहाँ पे अगेन मैं अप डायरेक्शन के लिए ट्रेड पंच करूंगा। एक दो तीन चार, मैं यहाँ पे चार ट्रेड पंच कर दिया अप डायरेक्शन के लिए, बिकॉज यहाँ पे जो है इसी कैंडल को अप जाना चाहिए था बट गया नहीं। पहला लॉजिक ये हो गया। दूसरा लॉजिक यहाँ पे एक पैटर्न भी बन गया एक ग्रीन दो रेड, तो इस कैंडल को यहाँ पे ग्रीन बनना चाहिए, इसीलिए मैंने यहाँ पे चार ट्रेड पंच कर दिया है। फिलहाल हम वेट करते हैं, देखते हैं क्या होता है। एंड यहाँ पे एक लेवल भी है, तो लेवल को कहीं ना कहीं मार्केट में रिटेस्ट तो करना चाहिए। तो यहाँ पे एक लेवल है, तो हम फिलहाल वेट करते हैं, देखते हैं कि ये लेवल को जो है ये काम करता है कि नहीं करता। अगर नहीं करेगा तो फिर आपका फिर आज का कहानी थोड़ा चेंज हो जाएगा। एंड देखते हैं क्या करता है मार्केट। आज तो मतलब कुछ मान ही नहीं रहा है। ये मेरा तीसरा ट्रेड है, अगर आप देखें तो ये तीसरा ट्रेड है। ओके चलिए, मतलब जो है लाज बचा लिया, आप इसको ठेठी भाषा में समझ सकते हैं, क्योंकि अगर ये लॉस जाता तो मेरा लगातार जो है तीन ट्रेड लॉस हो जाता एंड भारी नुकसान हो जाता। फिलहाल मैं जितना लॉसेस किया था उतना उतना जो है कवर कर लिया है। कल भी सेम हुआ था, मतलब लगातार तीन ट्रेड लॉस हुआ था, उसके बाद प्रॉफिट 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 चला था। फिलहाल देखते हैं क्या होता है एंड अपॉर्चुनिटी मिलेगा तो हम ट्रेड भी पंच करेंगे। देखिए क्या हो रहा है मार्केट में। अगर ये रेट नहीं बना तो फिर हम रेट के लिए जाएंगे। ओके तो बन गया, चलिए छोड़िए। यहाँ पे भी देखिए काम कर चुका है तो हम ट्रेड पंच नहीं करेंगे। ओ अपना जो टारगेट है यहाँ पे 19 लाख है, बस उतना ही पूरा करना है, बाकी फिर करेंगे नहीं। फिर कल हम ट्रेड करेंगे एक बार एंड उसके बाद कल हम डिपॉजिट भी करेंगे लाइव आके, ठीक है। इस कैंडल को यहाँ पे जो है ग्रीन बनना चाहिए, ठीक है। तो मैं यहाँ पे एक ट्रेड पंच करूंगा। मैं यहाँ पे जो है एक ट्रेड पंच कर दिया है अप डायरेक्शन के लिए। क्यों किया है, जबकि चलिए टाइम यहाँ पे इनकॉरेट हो गया, देख सकते हैं। वैसे मैंने यहाँ पे ट्रेड पंच किया था अप डायरेक्शन के लिए। अगर ये कैंडल अप नहीं जाता है तो फिर हम यहाँ पे मार्टिंगल यूज़ करेंगे एंड समझ सकते हैं कि इस ट्रेड को जो है लॉस होने से बचाना चाह रहा था, ऐसा हम सोच सकते हैं, ठीक है। मार्केट वैसे देखिए प्राइस एक्शन को आज बहुत ही अच्छा तरीके से फॉलो कर रहा है, बट थोड़ा बहुत गैप चलता है। और यहाँ पे देखते हैं कुछ मिले अपॉर्चुनिटी। ओके तो ये अपॉर्चुनिटी मिला हुआ है, हम यहाँ पे दो ट्रेड पंच कर दिए, इसी पॉइंट पे लगा है ट्रेड एंड मैं यहाँ पे डाउनवर्ड डायरेक्शन के लिए जो है दो ट्रेड पंच कर दिया है। वैसे मार्केट को अगर देखा जाए तो मार्केट अप डायरेक्शन में चल रहा है, तो ये रिस्क थोड़ा बढ़ गया है, क्योंकि अगर डाउनवर्ड डायरेक्शन में ये ट्रेड रहता तो रिस्क ही थोड़ा कम होता। बट यहाँ पे पैटर्न के बेस पे मैंने ट्रेड पंच किया है। क्या पैटर्न अगर आप देखें तो क्या मैंने लिया है ट्रेड, अगर आप देखें तो लगातार यहाँ पे रेड कैंडल बन रहा था एंड उसके बाद यहाँ पे अपोजिट कैंडल बना, अगेन इसमें अपोजिट कैंडल बना। और मैंने आपको समझाया भी है, अगर छोटा कैंडल बनेगा तो हम ट्रेड पंच नहीं करेंगे, बट अगर बड़ा कैंडल बनता है तो फिर हम इस सेम डायरेक्शन में ट्रेड पंच करेंगे। एंड रिजल्ट आपके सामने है, देख सकते हैं कितना डीप विन जा रहा है, ठीक है। और मैंने यहाँ पे दो ट्रेड पंच किया, फिलहाल देखते हैं क्या होता है। ट्रेड तो विन होगा ही। चलिए ये जो मैंने दो ट्रेड पंच किया था वो मेरा दोनों ट्रेड प्रॉफिट निकला एंड uh, मेरा जो टारगेट था उन्नीस चालीस था एंड अगर आप देखें तो यहाँ पे उन्नीस छियासी बन गया है, मतलब अच्छा रहा एंड बहुत ही अच्छा रहा। एंड आप देख सकते हैं जो आज का टारगेट था वो मैंने प्रॉफिट में निकाल लिया है। वैसे अगर आप देखें तो यहाँ पे तीन ट्रेड लगातार लॉस हुआ, ठीक है। एंड उसके बाद जो मैंने प्रॉफिट निकाला आपके सामने रिजल्ट है। प्रॉफिट कहाँ से स्टार्ट हुआ, यहाँ से, ये वाला कैंडल से।
तो आप देख सकते हैं ज़बरदस्त तरीके से प्रॉफिट हुआ सबका सब। तो इस तरीके से आप भी एनालाइज करके ट्रेड पंच कर सकते हैं। और अगर आप एनालाइज नहीं करना चाहते हैं तो मेरे टेलीग्राम में जुड़ जाइए, वहाँ पे जो है आपको 11 तारीख से सिग्नल मिलेगा, आप भी मेरे साथ प्रॉफिट कर पाओगे, ठीक है। तो आप सब ज्वाइन जरूर कर लीजिएगा। एंड देखिए परसेंटेज जो है बहुत ऊपर नीचे हो रहा है, अभी यहाँ पे इकसठ था, इकहत्तर हो गया, तो जिसके वजह से यहाँ पे थोड़ा बहुत अमाउंट जो है कम मिला, ठीक है, कोई बात नहीं है। आज का जो सीरीज़ है हम यहीं पे ख़त्म करते हैं, मिलते हैं कल के सीरीज़ में। एंड कल हम यहाँ पे लाइव भी आएंगे, देखते हैं वहाँ पे जो है लाइव मेरा किस तरीके से काम होता है, कितना जो है डिफरेंस रहता है टाइमिंग का, क्या हम लाइव में ट्रेड कर पाएंगे कि नहीं कर पाएंगे, हर एक चीज़ हम देख लेंगे। एंड अगर सक्सेस होगा तो फिर हम जो है ग्यारह तारीख से लाइव ही आके ट्रेड पंच करेंगे। तो आप सब नीचे कमेंट करिएगा कि टेलीग्राम पे सिग्नल दूं कि लाइव करूं, ठीक है, आप सब कमेंट नीचे जरूर करिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।